Hello friends, all of you are welcome at the MCG academy Gwalior. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के लिए जो RPF_TRADE_TEST का जो है जानकारी लेकर के आया हूं। RPF_TRADE_TEST में मैं आप लोगों के लिए इतने दिनों से जो है बोला गया था कि आप लोगों के लिए क्वेश्चन आंसर्स की वीडियो लेकर के आऊँगा। दोस्तों, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, मैं कोई भी फेक नॉलेज देना नहीं चाहता। यदि कोई फेक नॉलेज देना चाहता तो इतने दिनों से मैं वीडियो को डाल सकता था, मुझे कोई परेशानी नहीं होती। मैंने इससे पहले जो कोई भी वीडियो डाले हैं वो भी एक्सपीरियंस बेस्ड डाले हैं, मैंने आप लोगों को कोई भी फेक नॉलेज नहीं दी गई है। इससे पहले जो आप लोगों को Water carrier, सफाई वाला, नाई, mochi जितने भी वीडियो डाले गए हैं सब कुछ एक्सपीरियंस के आधार पर मैंने आप लोगों को लिए माली का भी वीडियो डाला था, सब कुछ अनुभव के आधार पर डाला गया था, क्योंकि हमारे जो सुमित जी थे उन्होंने जो मुझे संग दिया उसके आधार पर मैंने आप लोगों को वीडियो बनाए थे। अब आगे मैं आप लोगों को जो ट्रेड टेस्ट में कुछ प्रश्न पूछे गए उनके आधार पर वीडियो लेकर के आया हूँ। इनमें भी मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कुछ भी फेक नहीं होगा। इसीलिए नहीं होगा क्योंकि आप लोगों को जो है आप ही लोगों का साथ मुझे मिल रहा है, जिस कारण से मैं वीडियो आप लोगों के पास ला पा रहा हूँ, क्योंकि आप ही लोग जो ट्रेड टेस्ट देने जाते हो उन सभी से मेरा विनम्र निवेदन है कि आप लोगों का यदि ट्रेड टेस्ट हो तो मेरे साथ मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आप मुझे जो है वो अपना अनुभव शेयर कीजिए और मुझे बताइएगा किस प्रकार से ट्रेड टेस्ट हुआ था, कौन-कौन से क्वेश्चन आप लोगों से पूछे गए थे, क्योंकि ये सब कुछ मैं आप लोगों को अनुभव के आधार पर ही लेकर के आता हूँ। हमारा जो है सात, सात से आठ लोगों से मेरा संपर्क हो चुका है, तो उन लोगों ने मुझे क्वेश्चन भेजे हैं, तो जिस आधार पर मैं वीडियो लेकर के आ रहा हूँ। कोई भी फेक नॉलेज मैं आप लोगों को नहीं दूंगा। इस प्रकार से आप लोग मुझे पर जो एक बार विश्वास करके तो देखिए, क्योंकि मैं आप लोगों को यदि फेक नॉलेज दूंगा तो यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल उपलब्ध हैं, मैं आप लोगों को फेक नॉलेज दूंगा तो आप लोगों को कुछ भी कंप्लीट नहीं होगा। इसी कारण से मैं अभी तक रुका हुआ था और मेरे पास आठ से दस क्वेश्चन जो है ट्रेड टेस्ट के आ चुके हैं, तो उनके बारे में 6 अगस्त को जो पेपर हुआ था, 6 अगस्त वाले शिफ्ट में ही थे मेरे जितने भी लोग थे, तो उन लोगों ने मुझे बता दिया है आरपीएफ के ये किस प्रकार के क्वेश्चन उन लोगों से पूछे गए थे। तो ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। इससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मैं आप लोगों को लिए आगे से जो है अपडेट लाता रहूँगा। और साथ ही साथ आप लोगों से मेरा बहुत ही नम्र रिक्वेस्ट है, निवेदन है कि आप लोग ट्रेड टेस्ट होता है तो आप लोग प्लीज़ आप लोग मुझे एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल पर कम्युनिटी डली हुई है जिसमें मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछ रहा हूं, तो मेरे भाई लोगों या तो आप मुझे व्हाट्सएप पर भेज दीजिएगा या आप मुझे डायरेक्ट शेयर कर सकते हो, लेकिन आप मुझे अपना, अपना अनुभव ज़रूर शेयर करना। तो इसी के साथ मैं इसको शुरुआत करना चाहता हूँ। पहला जो आप लोगों से वहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही आसान पूछे जा रहे हैं, इसमें आप लोगों को कोई भी कठिनाई नहीं होना है। बस आप लोगों का वहाँ जो टेस्ट टेस्ट में पूछा जा रहा है उसमें आप लोगों को घबराना नहीं है। मैं आप लोगों को एक एक प्रक्रिया बताने वाला हूँ कि क्या क्या होता है, और सभी ट्रेड वालों के लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले Water carrier वालों की बात करना चाहूँगा कि Water carrier के स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा है और Water carrier के मेरे पास चार से पाँच क्वेश्चन भी हैं और सभी ट्रेडों के एक एक क्वेश्चन है, लगभग एक एक या दो दो, लेकिन Water carrier के मेरे पास तीन से चार क्वेश्चन हैं।
तो मैं बताना चाहूँगा कि Water carrier में क्या किया जा रहा है, सभी ट्रेडों में क्या किया जा रहा है। सबसे पहले पाँच पाँच या छः छः लोगों का ग्रुप बनाया जा रहा है। अब उसमें भी आप लोगों को क्या करवाया जा रहा है, जैसे कि आप लोगों का Water carrier का है और छः लोगों का ग्रुप है, तो पहले बंदे से यदि कह दिया उसने कि आटा छानो, तो बस उसका आटा छानने के बाद उसका ट्रेड टेस्ट खत्म लगभग। और उससे पूछा जाएगा बस कि एक बार में कितना आटा लेना चाहिए, यदि छन्नी छोटी हो, छन्नी के छेद बड़े होना चाहिए कि छोटे होना चाहिए, मीन्स जो काम उससे करवाया उसके बारे में आपसे अनुभव पूछा जाएगा। अब छः लोगों का ग्रुप है तो पहले यदि आपसे आटा छानने को कह दिया तो आप लोगों को आटे छानने वाले को उस छन्नी के बारे में जानकारी होना चाहिए, एक बार में कितना आटा लेना चाहिए, सौ ग्राम, दो सौ ग्राम, ढाई सौ ग्राम, इस प्रकार से आप लोगों को बताना होगा वहाँ पे। इस प्रकार के जो है क्वेश्चन बहुत ही आसान तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। वो सीधा सीधा आपका अनुभव जानना चाहते हैं कि आप एक्सपीरियंस वाले हो कि आप हाल ही ज्वाइन किया है, क्योंकि यदि एक एक्सपीरियंस वाला बंदा होता है वो एक एक चीज़ बस जानता है कि जैसे आप होटल वाले के पास जाते हुए हर दिन खाना बनाता है, उसे पता है कि कौन सी चीज़ कितना डालना है, है ना। तो ये इस प्रकार से आपका एक्सपीरियंस वहाँ पर जांचा जा रहा है। तो ये यदि मेरा आपको एक सलाह है, Water carrier वाले सब कुछ अपने घर पर एक बार करके जाएं, जिससे आपको वहाँ कुछ भी नया ना लगे। यदि नया सा कुछ महसूस हुआ तो आप लोग वहाँ घबरा जाओगे, इसलिए आप लोगों को ऐसा कुछ भी नहीं करना है। ओके, तो ऐसे छः लोगों का ग्रुप बना दिया। अब दूसरे व्यक्ति से कह दिया गया कि आप लोगों को जो है आटा गूंदना है, तो छः लोगों का ग्रुप है। अब दूसरे से कह दिया आटा गूंदना है, तो वो आटा गूंदेगा। तो उसे आटे गूंदने के बारे में जानकारी पूछी जाती है कि क्या आटा, इसकी सारी की सारी वीडियो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। ये सब कुछ वीडियो मैं पहले बना चुका हूँ और सारी की सारी अनुभव के आधार पर है, कोई भी फेक वीडियो आप लोगों के लिए मैंने नहीं बनाया है। तो आप लोगों को इस वीडियो को भी डिस्क्रिप्शन में जाके देख लेना है कि क्या क्या पूछा जा रहा है। ओके, तो इस प्रकार से उसने क्वेश्चन पूछा गया था, तो आप लोगों को आंसर इतना सटीक तरीके से देना है कि वो एकदम हैप्पी हैप्पी हो जाए। तो मैं आप लोगों को क्वेश्चन की ओर लेकर के चलता हूँ, नहीं आप लोग सोचोगे सर क्या बात कर रहे हैं, सर मैं बात नहीं कर रहा हूँ, आप लोगों को अनुभव बता रहा हूँ, क्योंकि आप लोग यही सब जानना पसंद करते हो, यही सब मैं आप लोगों के लिए लेकर के आता हूँ। कोई भी चीज़ झूठी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे जो लोग जो टेस्ट देने के लिए गए हैं उन लोगों के अनुभव के आधार पर ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। तो इसमें आप लोगों से पहला जो क्वेश्चन पूछा गया था, एक किलो आटे के लिए आवश्यक पानी। तो Water carrier वाले स्टूडेंटों के लिए ये क्वेश्चन, एक किलो आटे के लिए कितनी पानी की आवश्यकता होती है, तो ये क्वेश्चन आप लोगों को जो है थोड़ा सा अपने मन में रख लेना है कि एक किलो आटे के लिए कितना। अब आप एक बात बताइएगा, यदि एक किलो आटा हो, एक किलो पानी हो, तो आप लोगों को वैसे ही पता है कि एक लेई टाइप का बन जाएगा। यदि हाफ भी होता है तो भी पेस्ट बन जाएगा, और यदि वन थर्ड या वन फोर्थ होता है तब जा कर के यदि एक सटीक आटा लगाना है तो एक किलो आटे के लिए ढाई सौ से तीन सौ ग्राम पानी पर्याप्त होता है। तो इस प्रकार के आंसर आप लोगों को अपने क्या है अनुभव के आधार पर देना है, और आप लोगों से ऐसा कुछ भी नहीं पूछा जा रहा है कि आप लोगों को अंडरवर्ल्ड की जीएस पूछी जा रही है, ऐसा कुछ भी नहीं आ रहा है। ओके, तो आप लोग फ्री माइंड होके तसल्ली से अपना रेगुलर जो वर्क करते हो करते रहिए, ऐसा लोड मत लीजिए कल मेरा ट्रेड टेस्ट है ऐसा हो जाएगा, कुछ नहीं होगा, वेरी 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 ईजी है। बस आप लोगों को एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग जिस दिन भी जाओ तो अपना अनुभव जरूर शेयर करना, जिससे और भी भाई लोगों को इसका जो है आप फ़ायदा मिल सके।
इसी के साथ अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था कि हमारे सफाई वाले लोगों से कि झाड़ू लगाते समय झाड़ू पकड़ने का कोण, आप झाड़ू अपन लगाते हैं। क्वेश्चन और भी हैं, तीन क्वेश्चन तो मैंने क्या है ऊपर ही लिख दिए थे और मैं मौखिक बताने वाला हूँ। तो झाड़ू लगाने की बात की जाए तो सफाई वाला क्या है, झाड़ू को आपने देखा होगा यदि ये आदमी खड़ा है तो ये उसके हाथ है तो इस प्रकार से झाड़ू लगाता लगाता है। मीन्स ये एंगल जो हमारा होता है वो फोर्टी फाइव डिग्री का होता है। कितना? पैंतालीस डिग्री का एंगल। तो हमारे जो सफाई वाले होते हैं उन लोगों को ध्यान रखना है कि यदि इस प्रकार जो वही क्वेश्चन लेकर के आ जाऊँ जो रेगुलर पूछे जा रहे हैं तो सेकंड में आप लोगों का अंतर पैंतालीस डिग्री होने वाला है। और भी आप लोगों से पूछा जा सकता है कि आप लोगों की जो झाड़ू की लंबाई आदमी की लंबाई से ज़्यादा होना चाहिए, कम होना चाहिए, या आप यदि जो रोड वाला झाड़ू बनाते हो कितने झाड़ुओं को मिला करके बनाते हो, इस प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों से वहाँ पर पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन हमारे जो माली हैं, Gardner हैं, उनके लिए क्वेश्चन मैंने लिख दिया है। और भी क्वेश्चन है जो मैं आपको मौके बताने वाला हूँ। क्वेश्चन ये लिखा गया है क्या, माली पेड़ काटते समय कौन सा भाग नहीं काटता? माली को यदि कोई टेंशन में ले जाएगा कौन सा भाग नहीं काटता? अरे दोस्तों, माली यदि पेड़ का सेटिंग करेगा तो जड़ नहीं काटेगा बस, और कौन सा भाग नहीं काटता? सारे भाग काटता है, तना, फूल, पत्ती सेट करते समय सब कुछ काट देता है छोड़ के जड़ को। तो ये आसान सा क्वेश्चन है, पहेली टाइप से आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ओके, अगला आप लोगों से एक बहुत ही आसान सा क्वेश्चन पूछा गया था। आप लोगों को हर चीज़ अनुभव के आधार पर पूछी जा रही है। एक जो क्वेश्चन था, सब्जी यदि तीखी हो जाए तो क्या कीजिएगा, ये क्वेश्चन आप लोगों से बार बार पूछा जा रहा है, बार बार। ये क्वेश्चन मेरे पास कम से कम चार से पाँच बार आ गया दोस्तों। इस क्वेश्चन को आप लोग रट के जाइएगा। और मैंने कुछ वीडियोस भी देखी, उनमें भी ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है। तो ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट सत्य है क्या कि सब्जी यदि तीखी हो जाए तो हमें उसमें एक चम्मच जो है घी डाल देना। क्या डाल देना? एक चम्मच बड़ा वाला घी का, जिससे क्या है उसमें आसानी से जो है चरपराहट, उसकी चटपटाहट खत्म हो जाएगी। इसी के इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो आपके अनुभव से आप रेगुलर दिन प्रतिदिन जो कार्य को करते हो। और साथ ही साथ आप लोगों से एक क्वेश्चन और पूछा गया था कि आप लोगों को यदि सब्जी में जो है नमक डालना हो तो नमक ज़्यादा हो जाए तो क्या होगा? अब यदि नमक ज़्यादा हो जाए तो उसमें आपको आलू छील करके डाल देना है, क्योंकि जो नमक का सूत्र क्या होता है, एन ए सी एल। अब एन ए सी एल में जो आलू होता है वो उस, उसमें क्या है शर्करा और वसा रहता है, तो ये क्या एन ए को एब्जॉर्ब कर लेता है और सी एल तो इस प्रकार तोड़ देता है, बंद नहीं बन पाता है, इस कारण से वो खारापन उसको ख़त्म हो जाता है। इस प्रकार से आप लोगों को आंसर देना है और इतना टेक्निक रूप से नहीं देना है, सिर्फ आप लोगों को इतना बोलना है कि आलू छिलकर डाल देना। इस प्रकार से आप लोगों को आंसर देना है। आंसर देते समय बिल्कुल भी घबराना नहीं है। सभी भाइयों को मैं आपको बताना चाहूँगा, और भी आगे भी मैं आप लोगों को, मेरे पास छः से सात क्वेश्चन थे जो कि मैंने आपको बता दिए हैं। अब आगे भी मैं आप लोगों को अनुभव शेयर करता रहूँगा और आप लोग ट्रेड टेस्ट देने के लिए जाओ तो अपना जो है मेरे को ज़रूर शेयर कर देना अनुभव, क्योंकि आप लोगों के और भी भाई लोगों को उससे फ़ायदा मिल सके। तो इसी के लिए इसको लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। उन लोगों का ट्रेड टेस्ट नहीं हुआ है वो लोग इस वीडियो को एक बार ज़रूर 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 देखना। धन्यवाद दोस्तों।